बड़े अधिकारियों की कुर्सी पर सफेद तॉलिय का रास अगर आप किसी बड़े सरकारी ओफिस के कार्याले गए हो तो आपने देखा होगा कि उनकी कुर्सियों पर सफेद तॉलिया रखा होता है दश्कों से चली आ रही इस परंपरा की पीछे का लॉजिक क्या है इसके बारे में कोई भी सटीक जवाब नहीं दे पादा है यहाँ तक कि साब की कुर्सी पर चमचमाता सफेद तॉलिया रखने वाले चपराजी को भी इसके बारे में कोई जानकारी नहीं होती लेकिन आज भी आप कई सरकारी दफ्तरों में अधिकारियों की कुर्सियों पर सफेद तॉलिया देख सकते हैं हाला कि आज की युवा पीड़ी के कुछ अधिकारियों को इसे रखने या ना रखने से कोई फर्क नहीं पड़ता अकसर लोगों के मन में भी ये सवाल उठता ही रहता है कि आखिर सरकारी दफ्तरों की कुर्सियों पर सफेद तॉलिया क्यों रखा जाता है और इसके पीछे की असली वज़ाग क्या है तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपके इस दुविदा का जवाब देते हैं नमस्कार स्वागत है आपका प्रभाद एक्जाम के हमारे यूटिब चानल पर यहां आपको मिलेंगी सभी कॉंपुटिटिव एक्जाम से जुड़ी महतपुन जानकार या अगर आप हमारे चानल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चानल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना पूले पिछले दिनों इस सवाल को लेकर सोशल मीडिया पर देश के कई बड़े IPS, IES, IRS अधिकारियों की बीच जंग छड़ गई थी ये कोई आपसी लड़ाई नहीं बलकि सफेद तौलिये पर सठीक जवाब देने की जंग थी इस दोरान हर किसी के पास अपने अपने तर्ग थे इन में से कुछ सही थे तो कुछ नए लेकिन मजाकिया भी थे देश में कुछ IES, IPS और IRS अधिकारियों के इनी मजाकिया जवाबों ने शोशल मीडिया पर महफिल लूठ ही ली थी दरहसल इसकी शुरुबात IRTS अधिकारी संजे कुमार के एक ट्वीट से हुई जिसमें उन्होंने लिखा अगर एक कमरे में दस एक जैसी कुरसिया हो तो सीनियर की कुरसी में अंतर कैसे करें साथ ही जवाब भी दिया उस पर सफेद तॉलिया रख दे बस फिर क्या था उनके इस ट्वीट के जवाब में सोशल मीडिया पर ग्यान की गंगा बहने लगी ऐसे दरान IS, IPS, IRS अधिकारियों के एक के बाद एक बढ़कर जबरस जवाब मिलने शुरू हो गए इस दरान किसी ने कहा, सिनियरिटी के प्रतीक के रूप में ये सफेद तॉलिया भारतिय इनोवेशन है तो किसी का जवाब था जब एसी नहीं होते थे तो उस दौर में सफेद तॉलिया नमी सोकने की देसी जुगार होता था क्या है सफेद तॉलिये का इतिहास? इस दोरान आयरेस अधिकारी विकास प्रकाश सिंग ने जवाब दिया भारती नौकर शाही में सफेद तौरिया हमेशा से एक जग्यासू मामला रहा है लेकिन असल में इसके शुरुवात ब्रिटिश काल के दोरान हुई थी इसके पीछे का मुख्यकारण था उस दौर में ब प्रिटिश काल से ही हम इस परंपरा से जुड़े है जो आज तक कायम है सफेद तौरिये का राजनितिक कनेक्शन सफेद तौरिये का भी अपना एक अलग ही एटिट्यूट है सफेद तौरिये का ये चलन केबल सरकारी अधिकारियों तक ही नहीं बलकि भारती राजनिती मे इसका बड़ी मात्रा में इस्तिमाल होता है इसे आपने राशनेताओं और मंत्रियों की कुर्सियों में भी देखा होगा इसलिए सफेद तॉलियों को हमेशा इंडियन पावर पॉलिटिक्स से भी जोड़ कर देखा जाता रहा है दोस्तों अगर आपको हमारे ये वीडियो प टॉपिक पे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नवश्कार